मेरे इंडियन लिट्रेचर वाले वीडियो में मैंने भारत में जो भाषाओं की विविदता है उसके बारे में कुछ कहा था उसके अनुसार आज मैंने सोचा कि ये वीडियो हिंदी में बनाते हैं और वीडियो का विशय है शेक्सपियर कौन था अब आप कहेंगे कि ये कैसा विशय है शेक्सपियर का नाम तो हम सब ने सुना है विल्यम शेक्सपियर इंग्लिश के जाने माने नाटककार थे और भारतिय भाषाओं के साहित्य में यहां तक की फिल्मों में हमें उनका प्रभाव जग जग दिखाए देता है बहुत सारी फिल्म में तो सीधे सीधे उनके नाटकों के प्लॉट्स के उपर कथानकों के उपर आधारित हैं और बहुत सारी फिल्मों में उनके नाटक में जो टेकनीक्स जो टकनीक यूज होते थे उनको यूज किया गया है तो शेक्स्पियर के नाटक पढ़ना और समझना अपने आप में एक अभ्यास का विशय है लेकिन आज मैं उसके नाटक या उसकी कविताओं के बारे में नहीं बोलूंगा वो तो बाद में आएगा लेकिन आज में Shakespeare एक व्यक्तिगत तोर पर किस किसम का व्यक्ति था और उस बारे में क्या-क्या कहा गया है क्या-क्या लिखा गया है इसके बारे में बोलने वाला अबशने लिख इसके अए इसके अजरीच्टार में अजिते के अतर एक्या अप्यूर्छ इसके लिवादियर्व याद के अजिवर्ड इसके ओम्यूर्ण में विच बार बेकिन्स कॉपवा है they played in several theatres until they eventually built the famous Globe Theatre their very first own stage as there were only male members in the company every role had to be played by men but that wasn't the reason why Shakespeare's plays like Othello or Hamlet were very popular to match the various tastes of a diverse audience Shakespeare created texts of high complexity containing relatively simple plots और सच पूछे तो ये बहुत अध्भुत तरीके की कथाएं उसके बारे में लिखी गई हैं क्योंकि सच बात यह है कि उसके बारे में कोई कुछ जानता नहीं शेक्स्पियर का जो चित्र हम देखते हैं वो भी किसी कलाकार ने शेक्स्पियर कैसा दिखता होगा इसकी कलपना करके जो बनाया था वो चित्र हम शेक्स्पियर का मान कर चलते हैं शेक्सपियर का कि यु कि अार्भ का देखते हैं स्थें कि इस काथ बाराब का जो जानते हैं गब लोग्याी होग एक्साल जाओक्रश फ्हुंस में का बोली ऑनते हैं वोग्या चेश्ट बेखते हैं अबस्यूम्री का शेक्षपीर का जनम् आपन ए वन इस गाओं में हुआ था ऐसा मानते हैं कुछ indirect records उसके मौजुद है लेकिन उससे आगे उसकी शिक्षा कहां तक होई थी वो स्कूल गया था वो युनिवर्सिटी गया था या नहीं इसके बारे में कुछ भी जानकारी नहीं है In his work, Shakespeare used his own special language Rich in metaphors and vivid images He even created new words which became firmly established As a consequence, many English words used today like lonely and gossip make their first appearance in one of his plays or sonnets Actually, ये एक बहुत बड़ा प्रश्न है या विरोधाभास है कि जिस किसम के नाटक उसने लिखे उसके नाटक में जिस किसम की का शंगर्ष हम देखते हैं जिस किसम के अर्थ के विविध स्तर हम देखते हैं उस हिसाब से वो एक शिक्षित वेक्ती लगता है लेकिन जो कुछ उसके चरित्र के बारे में जानकर ये है वो ऐसा कहीं पे भी नहीं दिखाती कि वो स्कूल या यूनिवर्सिटी जाकर पढ़ा था ऐसा माना जाता है कि वो सेल्फ एजूकेटेड था शेक्स्पेर ने कुल 37 नाटक लिखें दो दीर्ग कविताय लिखें और 154 सॉनेट का सीक्वेंस लिखा अब इतनी साहित ते संपदा शेक्स्पेर हमारे लिए छोड़ गया है और उसका उसे सामझना उसे अप्रिशेट करना अपने आप में एक बड़ा टास्क है लेकिन बहुत बार लोगों ने प्रशन उठाया कि शेक्स्पेर कौन था और उसके बहुत ही अधुद जवाब लोगों ने दिये हैं कुछ लोगों का मानना है कि शेक्स्पेर एक पैन नेम था क्रिस्टोफर मारलो नाम के नाटककार का शेक्स्पेर के नाटकों के लेखन का जो काल हमें पता चला है उसी दोरान क्रिस्टोफर मारलो नाम का एक नाटककार इंग्लिश में नाटक लिखा करता था ब्लैंक वर्स नाम की जो रचना होती है कविता की काव्यात्म नाटक की उसकी शुरुवात क्रिस्टोफर मारलो ने की थी क्रिस्टोफर मारलो की जो शैली है वो शेक्स्पेर में बार-बार दिखाई देती है तो कुछ लोग कहते हैं कि क्रिस्टोफर मारलो ही बाद में शेक्स्पेर का नाम लेके ये नाटक लिखने लगा मारलो के मृत्यूं के बारे में कुछ निस्चित जानकारी नहीं है ऐसा कहा जाता है कि वो जासुसी का काम कर रहा था और फ्रांस में मारा गया लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि वो एक्चुली मरा नहीं वो England वापस आया लेकिन Marlowe के नाम से वो अगली जिन्दगी नहीं जीना चाहता था तो उसने Shakespeare नाम लेकर काफी सारे नाटक लिखे और Marlowe ही Shakespeare था दूसरा जो एक कहना है कुशलों का दूसरी थियरी है कि Shakespeare दरसल Francis Bacon का pen name था Francis Bacon एक बहुत बड़े गद्य लेखक थे उनके निबंद, उनके essays बहुत ही जाने माने हैं English साहित्य में खास करके 16 भी सदी के Francis Bacon की विचार करने की शैली, खुद को सामने रखने की शैली, शैक्स्पियर की शैली से बहुत मेल खाती हैं, कुछ लोग का कहना है कि Francis Bacon ही शैक्स्पियर के नाम से नाटक लिखा करते थे क्योंकि उस जमाने में नाटक लिखने को समाज में प्रतिष्ठा नहीं थे तो वो खुल कर नाटक कार के तौर पर सामने आना नहीं चाहते थे और उन्होंने शैक्स्पियर का नाम लेकर ये नाटक लिखे लेकिन ये दोनों ही थिरीज बहुत ही सामाने लगती हैं जब हम तीसरी थिरी की तरप जाते हैं, वो थिरी कहती है कि शैक्स्पियर दूसरा और कोई नहीं था बलकि खुद रानी एलिजाबेट जी हाँ रानी एलिजाबेट शेक्स्पियर का पेन नेम लेकर नाटक लिखा करती थी अब इस थीरी के लिए वैसे तो बहुत कम सबूत उपलब्द है लेकिन बहुत हाइटिक कोशिश इसके लिए की गई है कि क्वीन एलिजाबेट का जो चित्र हम देखते हैं वो और शेक्स्पियर का पोर्ट्रेट दोनों को कमप्यूटर पे कमपेर करके ये निश्कर्ष निकाला गया है कि दोनों एक ही व्यक्ति के पोर्ट्रेट दिखाए देते हैं और इसी लिए Queen Elizabeth ही Shakespeare थी और वो इस pen name से नाटक लिखा करती थी लेकिन जब Shakespeare के नाटक समझने का प्रश्ण उठता है उसकी कविताएं appreciate करने का प्रश्ण उठता है तो वो कौन था ये सवाल ज़्यादा माइने नहीं रखता वो जो कोई भी था उसने जो लिखा है वो निश्चित ही हमें कुछ देने वाला है और वो क्या दे रहा है उसकी तरफ हमारा ध्यान ज़्यादा होना चाहिए Thank you